हेलो दोस्तों, Aman Computer 2.o में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि ms word में O M R answer sheet design कैसे किया जाता है। तो जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं कि मैंने ms word में कुछ इस प्रकार से एक O M R answer sheet design किया है, जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं। तो मैंने इस प्रकार से तो डिज़ाइन किया है। डिज़ाइन करने के बाद मैंने इस प्रकार से इसे यूज भी किया है, जैसा कि आप लोग अभी इधर नीचे देख सकते हैं। सेकेंड पेज में मेरा देख सकते हैं कि मैंने एक पेज एक एक पेज है, इसमें साइज ए फोर का पेज है और इसमें मैंने तीन O M R answer sheet ऊपर और तीन O M R answer sheet नीचे मैंने ऐड किया है, यानी कि six O M R answer sheet आप एक पेज पर निकाल निकाल कर यूज कर सकते हैं। तो इतना काम करने के लिए सबसे पहले आप क्या क्या करना होगा आपको, तो सबसे पहले इस प्रकार से पहले वो एक O M R answer sheet design करना होगा। तो चलिए मैं आपको समझाता हूँ किस प्रकार से आप डिज़ाइन कैसे कर सकते हैं ms word में। तो सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में आप ms word का न्यू पेज को आप ओपन कर लीजिएगा। तो चलिए मैं अपना ms word का न्यू पेज को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो कुछ इस, इस प्रकार से देख सकते हैं कि हमारा ms word का न्यू पेज ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको टैब बार में एक ऑप्शन आपको मिलेगा इंसर्ट टैब, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको टेबल पर क्लिक करना है और टेबल में आपको कुछ इस प्रकार से कॉलम लेना है। तो इस प्रकार से फोर रो और फोर कॉलम होना चाहिए। तो इस तरीके से मैंने लिया। लेने के बाद आपको क्या करना होगा, अपने टेबल को इस तरीके से इसे छोटा कर लीजिएगा। छोटा करने के बाद पेज को मैं जूम कर देता हूँ ताकि आप अच्छे प्रकार से सीखें। छोटा करने के बाद आप क्या कीजिएगा, इसे आप एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। इस लाइनिंग को देख रहे हैं, इसे आप एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। इस हम इस इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसमें हम नंबर लिखेंगे, नंबर लिखेंगे यानी कि क्वेश्चन नंबर इसमें ऐड होगा। तो इस प्रकार से आपको सबसे पहले इसे एडजस्टमेंट करना होता है। एडजस्टमेंट करने के बाद आप इसे इस प्रकार से थोड़ा सा छोटा कर लीजिएगा, इस इस प्रकार से, जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने छोटा किया। छोटा करने के बाद आपको लेआउट का इसमें ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इसमें आपको नीचे की ओर मूव करने का भी ऑप्शन मिलेगा, तो इस प्रकार से आप क्लिक कीजिएगा तो यह नीचे की ओर मूव होता चलेगा। तो इस तरीके से आपको मूव कर लेना है। आपको जितना भी क्वेश्चन का O M R answer sheet बनाना बनाना है तो उस हिसाब से आप इसे नीचे की ओर ऐड कर लीजिएगा। तो चलिए मैं कुछ इस प्रकार से तो ऐड कर, कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद आप क्या कीजिएगा, अब आपको क्या करना होगा, इरेज टूल का इस्तेमाल करना है। तो इस प्रकार से मैं इरेज टूल पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऊपर का टेबल को रिमूव कर देना है। रिमूव मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपको यहाँ पर कुछ एड्रेस भी एड्रेस हो गया, नाम, रोल नंबर, रोल कोड लिखने का मैं इसमें टेबल यानी कि बॉक्स में बनाऊँगा। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, तो मैं एक पहले मैं यहाँ पर कोचिंग का नाम लिख दे, देता हूँ। जो भी आप कोचिंग का नाम लिखना चाहते हैं तो इस तरीके से मैं यहाँ पर अपना कोचिंग का नाम लिख ले लिख लेता हूँ।
तो इस तरीके से मैंने अपना कोचिंग का नाम तो मैंने लिख लिया, अमन कंप्यूटर ट्रेनिंग सेंटर। इससे मैं इस तरीके से सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको होम टैब पर क्लिक करना है और इस यहाँ से आप बोल्ड कर सकते हैं, कलर कर सकते हैं, आप चाहें तो फॉन्ट का स्टाइल को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से अंडरलाइन कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर ऐड कर लेना है और इसे मैं यहाँ से बीच का पोजीशन में सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको इंटर बटन को प्रेस करना है। इंटर बटन को प्रेस करने के बाद अब आप नीचे में क्या कीजिएगा, अपना नाम लिख लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना नेम में लिख लेता हूँ। नेम लिखने के बाद मैं इसका जो अंडरलाइन है इसे मैं हटा देता हूँ। हटा हटाने के बाद यहाँ पर आपको नीचे में इंटर प्रेस कर कर मैं बॉक्स बना देता हूँ। बॉक्स बनाने के लिए आपको इंसर्ट पर क्लिक करना है और वही टेबल का यूज कर लेना है आपको। आपको कुछ इस प्रकार से आप टेबल का यूज कर लीजिएगा। इतना काम आपको कर लेना है। अगर जो चाहे अगर जो और भी आप टेबल का यूज करना चाहते हैं तो इससे आप क्या कीजिएगा कीजिएगा इस तरीके से आपको छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद आपको लेआउट पर क्लिक करना है और इसमें आपको इधर मूव करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसको आपको सिलेक्ट कर कर इस प्रकार से इसमें एडजस्टमेंट कर सकते हैं। उसके बाद मैं इंटर बटन को प्रेस कर लेता हूँ। इसमें मैं लिख देता हूँ रोल कोड। तो इस तरीके से मैं रोल कोड लिख लेता हूँ। रोल कोड लिखने के बाद मैं इंटर बटन को मैंने प्रेस किया है और इससे मैं सिलेक्ट कर कर यहाँ से भी मैं रेड कर देता हूँ। रेड करने के बाद मैं सेम प्रोसेस का मैं यूज़ कर रहा हूँ, वही टेबल पर टेबल में यहाँ पर भी इंसर्ट कर लेता हूँ। और टेबल इंसर्ट करने के बाद आप चाहें तो और भी टेबल को इंसर्ट कर सकते हैं। मैंने आपको आपको बताया था, इसे आप छोटा कर कर आप यहाँ से लेआउट पर क्लिक कर कर टेबल को इंसर्ट कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ रोल नंबर। आप अपने हिसाब से देखिए और, और भी आपको ऐड करना है तो और भी आप ऐड कर सकते हैं। मैं इंटर बटन को मैंने प्रेस किया और सेम स्टेप को मैं वही फॉलो कर लेता हूँ। मैंने टेबल भी यहाँ पर भी इंसर्ट में कर लिया हूँ और मैं एक बार और इंटर को बटन को मैं प्रेस कर देता हूँ। इंटर बटन को प्रेस करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है और इस वाला जो टेबल यहाँ पर देखिए शो हो रहा है, इसे आप इसे आपको लेआउट पर क्लिक कर कर आप इसे इरेज कर दीजिएगा। तो इस तरीके से आपको इरेज कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ बॉक्स यहाँ पर खाली हो चुका है और ये जगह आपको देखने में भी ठीक लगेगा। इतना काम करने के बाद मैं इसे भी कलर कर देता हूँ। कलर करने के लिए रेड में कर देता हूँ। आप आप अपने हिसाब से कलर कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं कि मैंने तो सेटअप कर लिया। सेटअप करने के बाद मैं इसे थोड़ा सा नीचे की ओर मूव कर लेता हूँ ताकि इसमें थोड़ा सा स्पेस बचे। तो इस तरीके से थोड़ा सा ठीक लग रहा है। इतना काम करने के बाद और भी आपको ऐड करना है तो और भी आप ऐड कर सकते हैं, जैसे फादर्स नेम हो गए, मदर्स नेम हो गए, या फिर आप किसी टोटल मार्क्स यानी कि जो भी आपको लगता है उसे आप ऐड कर लीजिएगा। इतना काम करने के बाद मैं चलिए अब अपना O M R answer sheet में नीचे की ओर नीचे डिजाइन कर लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, आप अपने हिसाब से O M R answer sheet का क्वेश्चन रख सकते हैं। आप चाहें तो पचास क्वेश्चन का रख सकते हैं या फिर पच्चीस का रख सकते हैं या फिर आप चाहें तो सौ का भी रख सकते हैं।
तो चलिए मैं पचास क्वेश्चन का मैं यहाँ पर O M R answer sheet design कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर देखिए नंबरिंग मैं जैसे ऐड करता हूँ, जैसे कि मैं मैं यहाँ पर पूरे टेबल को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से बीच का पोजीशन को सिलेक्ट कर लेना है और जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पर वन नंबर टाइप किया, one question number, two question number, three question number और फोर क्वेश्चन नंबर, और उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे की ओर मूव मूव कराना है। इसमें आपको लिखना है फाइव, मूव कराना है और इसमें आपको लिखना है सिक्स, यानी कि कुछ इसी प्रकार से आपको लिख ले लिखना है। तो चलिए मैं फटाफट जल्दी से लिख लेता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं कि मैंने इसमें 50 क्वेश्चन नंबर को ऐड किया है, जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने हिसाब से सौ रख सकते हैं, पचास रख सकते हैं, साठ रख सकते हैं या फिर पच्चीस भी रख सकते हैं। इसमें आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो इससे मैं इस प्रकार से तो सेटअप कर लिया हूँ और आप चाहें तो इसका साइज को इस तरीके से बड़ा या फिर छोटा भी कर सकते हैं। तो इससे मैं इस प्रकार से एडजस्टमेंट तो मैं यहाँ पर कर लिया हूँ। करने के बाद देखिए दोस्तों अब अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पर थोड़ा सा इसमें एडजस्टमेंट आपको करना है। तो थोड़ा सा इसमें इसे जो यहाँ पर लाइनिंग दिख रहा है तो मैं यहाँ पर इसे एडजस्टमेंट में थोड़ा सा नीचे की ओर यहाँ पर ले आए ले आते हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर लगता है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की ओर ले आया हूँ। और अब देखिए अब इसमें आपको अपना O M R answer sheet का कोड लिखना है। तो देखिए दोस्तों जो O M R answer sheet में रहता है ए बी सी डी, यानी कि जो चार कॉलम बन, बनाया जाता है वह एक कोड से लिखा जाता है। तो वह कोड क्या होता है चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए दोस्तों ए का कॉलम बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, अपने कीबोर्ड से चौबीस को प्रेस कीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने चौबीस लिखा, उसके बाद आपको डी को प्रेस करना है और उसके बाद आपको जीरो बटन को प्रेस करना है, उसके बाद आपको अल्ट के साथ एक्स बटन को प्रेस करना है। तो यहाँ पर ए का सिंबल आ जाएगा। उसके बाद आपको एक स्पेस को प्रेस करना है, फिर से आपको वही कमांड का यूज़ करना है, चौबीस लिखना है, डी लिखना है, वन लिखना है, इस पर आपको वन लिखना है और अल्ट के साथ एक्स बटन को प्रेस करना है। इसमें ये तो इसका जो कमांड होता है इससे आप बी लिख सकते हैं। स्पेस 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 बटन को फिर, फिर से प्रेस करना है, इसमें भी आपको चौबीस लिखना है, डी लिखना है, इस, इस पर आपको टू टू लिखना है, उस, उसके बाद आपको अल्ट के साथ एक्स बटन को प्रेस करना है। तो सी यहाँ पर लिखा चुका है। उसके बाद आपको फिर से चौबीस लिखना है, डी लिखना है, इस पर इस पर आपको थ्री लिखना है और अल्ट के साथ एक्स बटन को प्रेस करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि डी का भी कॉलम मेरा बन चुका है। इतना काम करने के बाद इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है, इसका कलर को रेड कर दीजिएगा। आप चाहें तो नंबरिंग कलर को भी रेड कर कर सकते हैं। इस, इससे क्या होता है ज़्यादा बेहतर लगता है। तो इससे मैं यहाँ पर पूरे को सिलेक्ट कर कर यहाँ से मैं रेड कर देता हूँ। रेड करने के बाद आपको क्या करना होगा, इससे आपको कॉपी कर लेना है। यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद इसे मैं पूरे को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद इसमें मैं आपको यहाँ से पेस्ट कर देना है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा कॉलम तो बन चुका है, OMR answer sheet का A B C D add हो चुका है। उसके बाद इसे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, इसमें भी मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं कि मैं मैं आपको इस प्रकार से एक O O M R answer sheet बिल्कुल आसानी तरीका से ms word में बनाकर दिखा दिया हूँ, जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं। जैसा तो इस प्रकार से आप चाहें तो बना सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इतना काम जब आप कर लीजिएगा तो अब आपको क्या करना करना है, अब आपको इसका यूज करना है। तो यूज करने के लिए देखिए आपको क्या करना होगा। यूज करने के लिए आप क्या कीजिएगा, आपको इसका प्रिंट प्रीव्यू पर क्लिक करना है। तो प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए आपको एक शॉर्टकट की का यूज कर सकते हैं, कंट्रोल के साथ पी बटन को प्रेस कर, कर लीजिएगा, या फिर आप फाइल पर क्लिक कर कर यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रिंट का ऑप्शन रहता है, तो इस पर भी आप क्लिक कर कर इसका प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। तो इतना काम करने के बाद इससे आप थोड़ा सा जूम कर लीजिएगा इस प्रकार से, जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं। तो इस, इस तरीके से मैं यहाँ पर जूम किया हूँ। जूम करने के बाद इससे आप थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। एडजस्टमेंट करने के बाद मैं थोड़ा सा इसमें जूम को कम किया हूँ। एडजस्टमेंट करने के बाद आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और इसमें आपको एक टूल का ऑप्शन के यूज करना है, जिसका नाम है स्नैपिंग टूल। यह सभी कंप्यूटर में रहता है, यानी कि सभी विंडो वर्जन में दिया हुआ रहता है। तो अगर जो आपको यह टूल नहीं मिल रहा है तो आप सर्च भी कर सकते हैं स्नैपिंग टूल, तो यहाँ पर शो करने लगेगा। तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको न्यू पर क्लिक करना है। न्यू पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से माउस का कर्सर प्लस के निशान में कन्वर्ट हो जाएगा और कुछ इस प्रकार से इससे आपको सिलेक्ट कर कर इसका आप स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिएगा इस तरीका से। तो ये यह क्या हुआ कि यहाँ पर आपका स्क्रीनशॉट क्लिक हो चुका है। इस, इसको आप यहाँ से कट कर दीजिएगा या फिर आप चाहें तो सेव भी कर सकते हैं। इस, इसे मैं यहाँ से कट कर देता हूँ। फिर से मैं बैक चला जाता हूँ। बैक जाने के बाद मैं एक न्यू पेज ले लेता हूँ। न्यू कवर में पेज यहाँ पर मैं ऐड कर लेता हूँ। कहाँ गया न्यू पेज, इस तरीक़ा से मैं यहाँ पर न्यू पेज को, ब्लैंक पेज को मैं ऐड कर लेता हूँ और इसमें मैं क्या करता हूँ, पेस्ट कर देता हूँ। तो देख सकते हैं कि हमारा पिक्चर जो मैं क्रॉप किया था यहाँ पर आकर पेस्ट हो चुका है। पिक्चर फॉर्मेट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ब्रेव टेक्स्ट में जाकर इन्फॉर्म टू टेक्स्ट कर देना है। इससे क्या होता है कि आप अपने पिक्चर को रोटेट या फिर मूव कर सकते हैं। तो इतना काम करने के बाद मैं क्या करता हूँ, अपने पिक्चर को कुछ इस प्रकार से छोटा कर लेता हूँ ताकि यह साइज ए फोर का पेपर है तो इसमें तो काफ़ी बड़ा दिखेगा। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर पेपर का साइज को थोड़ा सा छोटा किया है, मैनेज किया है और कुछ इस प्रकार से आपको एडजस्टमेंट करना है। और उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल डी बटन को प्रेस करना है। इससे क्या हुआ होगा कि आप इसे डुप्लीकेट कर लीजिएगा और इसे भी आप इस प्रकार से एडजस्टमेंट कर सकते हैं। उसके बाद फिर से आपको कंट्रोल डी बटन को प्रेस करना है और कुछ इस प्रकार से आपको एडजस्टमेंट कर लेना है, जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं जिस इसी प्रकार से आपको अच्छे प्रकार से एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। थोड़ा सा मैं इसे इधर और इधर इधर ले आता हूँ ताकि यह तीनों इसमें अच्छे प्रकार से ऐड हो जाए। तो कुछ इस, इस प्रकार से तो मैंने यहाँ पर ऐड कर लिया हूँ। ऐड करने के बाद बीच में थोड़ा सा स्पेस रखिएगा ताकि आप इसे काट काट सकें। उसके बाद आपको कंट्रोल बटन को प्रेस रखना है और सभी पर क्लिक करना है और उसके बाद राइट क्लिक कर कर इसे आप यहाँ से ग्रुप कर लीजिएगा। उसके बाद कंट्रोल डी करना है और तीनों को आप क्या कीजिएगा, नीचे सेम वही प्रोसेस में आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। तो कुछ इस प्रकार से मैं इसे भी ऐड यहाँ पर मैं कर लेता हूँ। इतना काम करने के बाद अब चलिए मैं इसका प्रिंट प्रीव्यू देख लेता हूँ। कंट्रोल प्लस पी बटन को प्रेस कर कर तो देख सकते हैं कि यह जो मेरा डिजाइन किया हुआ था और इसे मैं इस प्रकार से सेटअप किया पेज पर। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा O M R answer sheet आ चुका है, जैसा कि आप लोग अभी देख सकते हैं। इसका आप प्रिंट निकाल लीजिएगा साइज ए फोर पेज पर और इसका आप यूज कर सकते हैं कटिंग कर कर। तो चलिए यह छोटा सा प्रोसेस था दोस्तों। अगर जो आप चाहें तो इसे सेव भी कर सकते हैं। सेव करने के लिए आपको सेव सेव एज पर क्लिक करना है और लोकेशन को सिलेक्ट कर लेना है और फॉर्मेट में आप यहाँ से पीडीएफ को सिलेक्ट कर लीजिएगा और इसमें आपको अपना फाइल नेम देकर यहाँ से सेव कीजिएगा तो यह सेव हो जाएगा। तो इससे क्या हुआ, पीडीएफ में सेव हो जाएगा और, और आप इसे अपना प्रिंट निकाल लीजिएगा। तो देखिए दोस्तों यही एक छोटा सा प्रोसेस था दोस्तों शीट बनाने का। वीडियो आपको ठीक लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि हम कंप्यूटर से रिलेटेड इसी प्रकार से वीडियो बनाते रहते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।